Battle through the heavens की पिछले एपिसोड में हमने देखा था Xiao yan सिल्लन के साथ फॉलन गॉड स्ट्रीम में पहुंचता है। वहां पर पॉइजन सीकिंग मॉस की मदद से वो लोग फेरी डॉक्टर की ओर बढ़ते हैं, पर इधर फेरी डॉक्टर बिंग युवान के साथ एक बहुत ही खतरनाक बैटल में इन्वॉल्व हो चुकी थी। बिंग युवान फेरी डॉक्टर को इंजर्ड भी कर दिया था। उसके ऊपर एक आइस बिंग जोन फोर से अटैक करा था, जिससे फेरी डॉक्टर की बॉडी आइस में जमने लग गई थी। जिसके बाद दूसरे आइस रिवर वैली के लोग भी आते हैं और वो फेरी डॉक्टर को फंसाने के लिए एक फॉर्मेशन तैयार करते हैं। अब आगे एपिसोड स्टार्ट होती है। बिंग युवान फेरी डॉक्टर से फाइट कर रहा था, जिस वजह से फेरी डॉक्टर उसके चारों ओर उसको कैद करने के लिए जो बैरियर बन रहे थे उससे एस्केप नहीं कर पा रही थी। ये जो बैरियर था वो दो लेयर्स में था, एक लेयर ऊपर की ओर और एक लेयर जो कि बिंग युवान और फेरी डॉक्टर को सराउंड कर रहा था। फेरी डॉक्टर काफी ज्यादा कोशिश करती है, पर इसके बावजूद भी वो बिंग युवान से बच नहीं पाती है और लास्टली एक बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग बैरियर कंप्लीट हो जाता है। बैरियर के कंप्लीट होते ही बिंग युवान और फेरी डॉक्टर अपना फाइट रोक देते हैं। बिंग युवान फेरी डॉक्टर को चिढ़ाते हुए कहता है, बेवकूफ जिद्दी लड़की, तुम अपने वफल पॉइजन बॉडी को लेके बहुत ही ज्यादा कॉन्फिडेंट हो। हाँ, मैं मानता हूँ कि वफल पॉइजन बॉडी बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती है और वो मुझे मारने के लिए काफी है, पर मेरा आज लक है कि तुम्हारी ये पॉइजन बॉडी फुली डेवलप नहीं हुई है और चाहे तुम आज कितनी भी कोशिश कर लो, तुम्हारे इस कंडीशन से तुम मुझे बिल्कुल भी नहीं हरा सकती हो। फेरी डॉक्टर बिंग युवान की ये बात सुनती है तो वो और भी ज्यादा गुस्सा आ जाती है। गुस्से में कहती है, बुढ़े तुम्हें लगता है कि तुम मेरे साथ यहाँ पे बिल्कुल सेफ हो, पर अब मैं तुम्हें बताऊंगी कि एक वोफल पॉइजन बॉडी की क्या ताकत होती है। इसी के साथ पॉइजन गर्ल अपने पॉइजन बॉडी को एक्टिवेट करने लगती है और ये देखते ही वो बिंग युवान फेरी डॉक्टर के ऊपर अटैक करने के लिए बढ़ जाता है। वेल, ये बिंग युवान फेरी डॉक्टर को पॉइजन बॉडी एक्टिवेट करता हुआ देखकर घबरा गया है, इसीलिए वो प्लान कर रहा है कि पॉइजन बॉडी के फुल्ली इरप्ट होने से पहले ही वो फेरी डॉक्टर को मार डाले। बहुत ही तेजी से फेरी डॉक्टर अपने पॉइजन बॉडी को इवॉल्व करने लगती है और बहुत ही तेजी से बिंग युवान भी फेरी डॉक्टर के ऊपर अटैक करने के लिए टूट पड़ता है। पर इसी इंटेंस माहौल में हम कुछ अनएक्सपेक्टेड देखते हैं, जो बहुत ही तगड़ा ये बैरियर था, अचानक से ही उसमें क्रैक आती है और उसमें से Xiao yan का रूलर स्वॉर्ड उड़ते हुए बिंग युवान को हिट करता है। बिंग युवान उसको रोकने की कोशिश करता है, पर अटैक इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग था कि बिंग युवान को भी वो उड़ा देता है। फेरी डॉक्टर जब ये चीज देखती है एकदम वो शॉक्ड, पर वो रियलाइज करती है कि ये उसका दोस्त Xiao yan है। अब फेरी डॉक्टर इतनी देर तक जो लगातार फाइट कर रही थी और इतनी स्ट्रेस में थी, तुरंत ही उसका स्ट्रेस चला जाता है और ऐसा होते ही फेरी डॉक्टर की बॉडी में जो फास्ट एड्रेनालिन रिलीज़ हो रहा था, वो रुकता है और फेरी डॉक्टर की जितने भी इंजरीज थे, वो फेरी डॉक्टर को फील होते हैं। एक बार में इतनी ज़्यादा पेन फील होने से फेरी डॉक्टर एकदम बेहोश होने लगती है और बेहोश होकर सीधा वो नीचे गिरने लगती है। Xiao yan के अटैक से वो पूरा बैरियर ही चकनाचूर हो चुका है, पर फिर हम लोगों को Xiao yan को दिखाया जाता है, जो कि फेरी डॉक्टर को कैच करता है। बहुत ही आराम से वो फेरी डॉक्टर को नीचे उतारता है और फिर बड़े प्यार से कहता है, फेरी डॉक्टर, मुझे माफ़ करना, मैं बहुत ज़्यादा लेट हो गया। पर फेरी डॉक्टर Xiao yan को देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश हो चुकी है, बहुत ज़्यादा इमोशनल। Xiao yan को अपनी आँखों से ही thank you बोलना चाहती है, पर इन लोगों के बीच में दौड़ते हुए सिनलान आ जाती है और फिर कहती है, सिस्टर आप ठीक तो हैं, आपको चोट तो नहीं लगी? फेरी डॉक्टर सिनलान को समझाती है कि वो ठीक है, लेकिन तभी पीछे से पूरे आइस रिवर वैली के लोग इकट्ठा होकर Xiao yan के ऊपर चिल्लाने लगते हैं। बिंग युवान चिल्लाता है, कहता है, मेयरली एक वन स्टार दाओजोंग की इतनी ज़्यादा हिम्मत हो गई कि वो आइस रिवर वैली के ऊपर अटैक करने की हिम्मत कर दिया। जिसके बाद बिंग युवान अपने भाई बिंग फू से कहता है, बिंग फू ध्यान रहे, इस एरोगेंट लड़के की हर एक हड्डी को तोड़कर इसको बहुत ही बुरी तरह पीटो, पर इसकी जान ना लेना, इसको कैप्चर करके रखो, मैं इस लिटिल फेरी डॉक्टर को हराकर खुद इसको मारने आऊँगा। बिंग फू ये बात सुनते ही अपने स्पीयर को बाहर निकालता है और फिर Xiao yan के ऊपर अटैक कर देता है। अब बिंग फू जो है वो दाओजोंग के सिक्स स्टार लेवल पर है। ये देखते ही फेरी डॉक्टर तुरंत ही आगे आती है क्योंकि वो Xiao yan को इसमें इन्वॉल्व करना नहीं चाहती थी। एक दाओजोंग के वन स्टार और सिक्स स्टार में बहुत ही ज़्यादा पावर में डिफरेंस होता है। फेरी डॉक्टर अपने पोजन बॉडी को एक्टिवेट करने लगती है, लेकिन Xiao yan उसको रोकता है, कहता है, लिटिल फेरी डॉक्टर नहीं, तुम चिंता मत करो, मैं इन लोगों को निपटा लूँगा। वैसे भी इन लोगों ने तुम्हें हर्ट करने की हिम्मत करी है, मैं इनको अपने हाथों से सजा दूँगा। ये कहकर Xiao yan उस बिंगफू के ऊपर अपने रूलर स्वॉर्ड के साथ हमला करता है। बिंगफू का स्पीयर और Xiao yan का रूलर स्वॉर्ड टकराता है और फिर हम लोगों को पहली बार Xiao yan के दाओजोंग स्ट्रेंथ को यूज़ करके स्पेस को ब्रेक करते हुए दिखाया जाता है। Xiao yan बिंगफू से बहुत ही ज़्यादा भयंकर वाली फाइट कर रहा है। पता नहीं Xiao yan ये अपने वन स्टार के स्ट्रेंथ से कैसे कर रहा है, पर Xiao yan ये कर रहा है। लगता है Xiao yan ने जो ब्लड एसेंस की पावर को एब्जॉर्ब करा है, उससे Xiao yan की बॉडी में ऐसी स्ट्रेंथ आ गई है कि वो दाओजोंग के सिक्स स्टार लेवल के पर्सन के अटैक को भी झेल सकता है। अब दोस्तों उधर Xiao yan बिंगफू से इन्वॉल्व हो चुका है, तो इधर बिंग युवान फिर डॉक्टर को मारने के लिए अपना एक और बहुत ही ज़्यादा खतरनाक अटैक फॉर्म करने लगता है। इस वक्त बिंगफू ने फेरी डॉक्टर के ऊपर आइस रिवर वैली का सीक्रेट मेटल व्हील अटैक करा है। फेरी डॉक्टर जैसे ही ये देखती है सिनलान को वो पीछे हटाती है और फिर उस व्हील से बचते हुए दूसरी ओर भागने लगती है। व्हील फेरी डॉक्टर का बहुत ही तेज़ी से पीछा करने लगता है। फेरी डॉक्टर उससे बच रही होती है, पर यह देखकर हमें पता चलता है कि व्हील की स्पीड बहुत ज़्यादा है और वो कुछ देर में फेरी डॉक्टर को कैच अप कर लेगी। बिंग युवान व्हील को और भी ज़्यादा एम्पलीफाई कर देता है, जिससे व्हील का साइज़ बढ़ जाता है। ये देखते ही फेरी डॉक्टर उस व्हील से टकरा जाती है, उस पर अपनी पूरी स्ट्रेंथ लगाकर रोकने की कोशिश करती है। तभी Xiao yan की नज़र इस पे जाती है। ये व्हील अटैक दाओजोंग लेवल का अटैक था और फेरी डॉक्टर के इंजरीज की वजह से वो इस व्हील को नहीं रोक सकती थी। Xiao yan ये देखते ही अपने स्टोरेज रिंग से अर्थ डीमन पपेट को समन करता है। दूसरी ओर उधर फेरी डॉक्टर के बॉडी में जो आइस जोन फोर्स है वो एक्ट करता है और फेरी डॉक्टर कमज़ोर होती है, उसका डिफेंस टूटता है। व्हील फेरी डॉक्टर को मारने के लिए बढ़ जाता है, पर इससे पहले कि वो फेरी डॉक्टर को टच भी करता, अर्थ डीमन पपेट बीच में अपियर होता है, व्हील को रोक देता है और अपने पावर के थोड़े से ही पार्ट से उस सीक्रेट व्हील को डिस्ट्रॉय कर देता है। यहाँ फेरी डॉक्टर इस अर्थ डीमन पपेट को देखकर हैरान कि Xiao yan के पास ये अर्थ डीमन पपेट कैसे आया, क्योंकि फेरी डॉक्टर को भी इस पपेट के बारे में पता नहीं था, पर उससे ज़्यादा हैरान ये आइस रिवर वैली के लोग थे। तभी Xiao yan फेरी डॉक्टर के पास आ जाता है और फिर कहता है, जैसा कि तुम लोग बेशर्मों की तरह मिलकर एक इंजर्ड लेडी के ऊपर अटैक कर रहे हो, मेरा भी फ़र्ज़ बनता है कि मैं तुम लोगों की करतूत का तुम्हें सजा दूँ। जिसके बाद वो बिंग युवान की ओर इशारा करते हुए अर्थ डीमन पपेट को कमांड देता है, खत्म कर दो। अर्थ डीमन पपेट बिंग युवान के ऊपर बहुत ही तेज़ी से अटैक करता है। बिंग युवान उसको रोकने के लिए एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग बैरियर बनाता है, पर अर्थ डीमन पपेट के दाओजोंग के सेवन या एट स्टार लेवल के स्ट्रेंथ के सामने उसकी बिल्कुल भी नहीं चलती है और बिंग युवान को एक जोरदार हिट पड़ती है। बिंग युवान नीचे जाकर चट्टान से टकराता है। इस अटैक को खाकर उसका पूरा बॉडी काँप गया है। उसे समझ नहीं आ रहा है कि उसके साथ अभी अभी क्या हुआ, पर इससे पहले कि वो कुछ भी समझता, अर्थ डीमन पपेट एक और अटैक बिंग युवान के ऊपर कर देता है। बिंग युवान बेचारा बाल बाल बचता है। डर के मारे वो तुरंत ही वहाँ से भागता है और डीमन पपेट उसका पीछा करता है। बिंग युवान के पास वो फिर से पहुँच जाता है और डीमन पपेट उसके ऊपर हमला करने लगता है। बिंग युवान सोचता है कि वो अपनी आइस एट्रीब्यूट का यूज़ करके अर्थ डीमन पपेट को जमा देगा, पर जैसे ही वो अर्थ डीमन पपेट के ऊपर अपना पंच मारता है, हम देखते हैं अर्थ डीमन पपेट को कुछ भी नहीं होता है। बिंग युवान शॉक्ड, लेकिन फिर उसके बाद अर्थ डीमन पपेट का पंच बिंग युवान को पड़ता है और बिंग युवान लहराते हुए हवा में पीछे उड़ जाता है। अब इतनी ज़्यादा मार खाकर उसे अपनी औकात पता चल चुकी है, तो फिर अपने भाई बिंगफो की ओर चिल्लाते हुए कहता है, जल्दी से उस लड़के को मारो। उस लड़के के मरते ही ये पपेट भी पूरी तरह से शांत हो जाएगा। इधर Xiao yan लिटिल फेरी डॉक्टर के साथ है। लिटिल फेरी डॉक्टर की हालत खराब हो गई है। सिनलान से कहता है, सिनलान इसका ध्यान रखो, मैं इन लोगों को निपटा कर आता हूँ। ऊपर आइस रिवर वैली के लोग पूरी तरह से तैयार। बिंग फू जो कि दाओजोंग के सिक्स स्टार लेवल पर है और उसके साथ बिंग है जो कि दाओजोंग के टू स्टार लेवल पर है। Xiao yan को मारने के लिए पूरी तरह से श्योर है। ये लोग अपना अपना वर्क डिवाइड करते हैं। बिंग फू बिंग हे से कहता है कि बाकी के लोगों को लेकर जाओ और उस वुमेन को पकड़ो, मैं इस लड़की को सबक सिखाता हूँ। और सभी लोग उसी के साथ फेरी डॉक्टर के ऊपर अटैक करने के लिए चले जाते हैं और इसके साथ बिंग फू Xiao yan के ऊपर अटैक करता है। और इसी बात के साथ battle through the heavens का ये एपिसोड भी इस जगह खत्म हो जाता है। आगे के एपिसोड में हम लोग Xiao yan की एक बहुत ही ज्यादा भयंकर फाइट देखेंगे। कहानी में मैं आपको बहुत ही ज्यादा डिटेल में सब कुछ एक्सप्लेन करके बताऊंगा और कुछ अननोन चीजें बताऊंगा जिसकी।